अंटार्कटिका कभी एक हरा भरा और फलता फूलता महाद्वीप था, लेकिन तकरीबन तेईस मिलियन साल पहले इसका रूपांतरण एक बर्फीले जंगल में होने लगा और पिछले पंद्रह मिलियन सालों से ये बर्फ की एक मोटी परत से ढका हुआ था और इसका अद्वितीय भूवैज्ञानिक गठन शोधकर्ताओं और खोजकर्ताओं के लिए एक दिलचस्प बात है। अंटार्कटिका के बारे में ज्यादा से ज्यादा बातें पता लगाने का मतलब है कि आप इस ग्रह को एक टाइम कैप्सूल में डिवाइड कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ कई अजीब चीजें पाई गई हैं। कुछ तो कई सालों पहले की बात है, कुछ हाल ही में हुई है। तो आइए पता लगाते हैं और जानते हैं अंटार्कटिका के बारे में दस सबसे अजीब बातें। नंबर दस, प्राचीन वॉर्म। साल दो हज़ार पंद्रह में जब रिसर्चर्स अंटार्कटिका में एकत्रित किए गए मिट्टी के नमूनों का विश्लेषण कर रहे थे तो उन्हें कुछ ऐसी चीजें मिली जिसके बारे में उन्होंने कभी सोचा नहीं था। जब वे इकट्ठा किए गए मटेरियल को इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के तहत स्कैन कर रहे थे तब उन्हें कोकून के अंदर इंटरवेब्ड केबल्स के नेटवर्क मिले और तभी उनको ये पता चला कि असल में क्लेटेलेट एनालिड्स या जिसे हम अर्थवॉर्म या लीच या फिर उनके रिलेटिव्स के रूप में जानते हैं, ये उनका प्राचीन शुक्राणु जोजा के जीवाश्म अवशेष हैं। परीक्षणों से ये पता चलता है कि ये नमूना पचास मिलियन साल पुराना है, लेकिन सबसे आश्चर्य की बात तो ये है कि इसमें इस स्पर्म की समानता लिंच जैसे कीड़े की वर्तमान प्रजातियों, जिन्हें हम ब्रांकीबोबडेलिडा के नाम से जानते हैं, वैसे तो ये कीड़े खास करके नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में रहते हैं, लेकिन इस खोज से भूगोल का काफी विस्तार हो सकता है। यही नहीं, वैज्ञानिकों के लिए ये किसी पहेली से कम नहीं होंगे, क्योंकि अब उन्हें ये पता लगाना है कि इनका जन्म कैसे हुआ था। और ज्यादा रिसर्च जिसमें हाई रेजोल्यूशन इमेजिंग और नए सैंपल्स भी कलेक्ट किए गए हैं, उनके बारे में अभी तक पता चलना बाकी है। भले ही उनका जो भी परिणाम है, ये बात तो पक्की है कि अंटार्कटिका के वातावरण में कुछ तो ऐसी बात है जो कि हमारी समझ हमारे ग्रह की उत्पत्ति की तरफ बदल सकती है। नंबर नौ, जीवाश्म जंगल। तकरीबन दो हज़ार सोलह में रिसर्चर्स को अंटार्कटिका में जीवाश्म का कुछ हिस्सा मिला, जिसका संबंध शायद दुनिया के सबसे बड़े सामूहिक विलुप्त होने की घटना से, जो कि दो सौ साठ मिलियन साल पहले हुई थी। इनकी खोज रैमसे ग्लेशियर पर मैकेंटायर प्रोमेंट्री की बर्फ के नीचे पाई गई थी। इन फॉसिल्स में उन पेड़ों के बारे में जानकारी मौजूद थी जहां माइक्रो ऑर्गेनिज्म और फंगी जीवित थे। इससे एक बात साफ हो जाती है कि उस वक्त वहां जो पेड़ मौजूद थे वे आज के पेड़ों की तुलना में वातावरण के हिसाब से आसानी से ढल जाते थे। आजकल के पेड़ों को मौसम के बीच एडजस्ट होने में काफी समय लग जाता है, लेकिन अंटार्कटिका के पेड़ इस काम को महज कुछ ही हफ्तों में कर लेते थे। पता नहीं किस तरह से, लेकिन वे चार से पांच महीने अंधेरे और चार से पांच महीने निरंतर प्रकाश में रह सकते थे। वैज्ञानिक अभी तक इस बात का पता नहीं लगा सके हैं कि वे ऐसा कैसे करते हैं, लेकिन ये पेड़ ऐसा कर लेते थे और हम बस इस बात की उम्मीद कर सकते हैं कि वैज्ञानिक जल्द ही इस रहस्य को सुलझा लें, क्योंकि उनकी ये खोज आज के जंगलों को बचाने के लिए इस्तेमाल की जा सकती है। नंबर आठ, दो सौ साल पुरानी खोपड़ी। उन्नीस सौ पिचासी में अंटार्कटिका के दक्षिण शेटलैंड द्वीप पर यमुना बीच नामक स्थान पर एक वस्तु खोज की गई। ये एक इंसान की खोपड़ी थी और ये शायद अंटार्कटिका के सबसे पहले विजिटर की थी, जो कि एक बीस साल की महिला की थी, जो कि शायद बीस वर्ष की थी। ऐसा माना जाता है कि इनकी मौत अठारह सौ उन्नीस और अठारह सौ पच्चीस के बीच हुई है। ये अंटार्कटिका में खोजे गए अभी तक के सबसे पुराने मानव अवशेष हैं। अवशेषों का स्थान अप्रत्याशित था। खोपड़ी को उसके फीमर के कुछ हिस्सों के साथ उन्नीसवीं शताब्दी की शुरुआत में सीलर्स शिविर के पास पाया गया था। उस समय महिला सीलर अनसुनी कर रही थी और ये बताने के लिए कोई दस्तावेज नहीं है कि इस समय अंटार्कटिका में एक युवती क्यों आई थी। उस वक्त महिलाओं को ऐसे कार्य करते हुए नहीं सुना गया था और ऐसे कोई भी दस्तावेज मौजूद नहीं है जो ये बता सकें कि एक महिला वहां क्यों मौजूद थी। इन हड्डियों का संबंध इस क्षेत्र के जियोपॉलिटिक्स से भी है। जब दो हज़ार अड़तालीस में अंटार्कटिक ट्रीटी सिस्टम रिव्यू किया जाता है तो इन बातों पर भी ध्यान देना चाहिए जो इसे संरक्षित करते हैं। इस तरह की पुरातात्विक खोज हमें अच्छी तरह से संरक्षण करने में मदद कर सकती है। वहीं चिली जैसे देश को अंतिम वार्ता में अधिक सौदेबाजी की स्थिति की अनुमति मिलती है। ऐसा माना जाता है कि ये दो सौ साल पुरानी अंटार्कटिका में पाई गई सबसे पुरानी खोज है, लेकिन चिली की महिला से जुड़ा हुआ रहस्य अभी भी बरकरार है। नंबर सात, मेसन का एयर ट्रैक्टर। साल उन्नीस सौ बारह में राइट ब्रदर्स द्वारा भरी गई उड़ान के नौ सालों के बाद ब्रिटिश मूल के ऑस्ट्रेलियाई खोजकर्ता डगलस माउसन ने उड़ान के माध्यम से साउथ पता लगाना चाहा। उसका पहला और आखिरी प्रयास था, वो भी एक गैर जिम्मेदार पायलट की वजह से जिसने ऑस्ट्रेलिया की टेस्ट फ्लाइट के दौरान ही प्लेन क्रैश कर दिया था। मौसन ने उस टेस्ट पायलट को तो घर भेज दिया और सोचा कि वो इस प्लेन का इस्तेमाल अंटार्कटिका की सैर के लिए करेंगे, जहां इसका इस्तेमाल एयर ट्रैक्टर के तौर पर किया जाएगा। लेकिन अफसोस कि इस प्लेन का इंजन काम नहीं कर सका और मौसन को उनका ये प्लेन वहीं केप डेनिसन में छोड़ना पड़ा। इसके इंजन को निकालकर विकर्स एविएशन कंपनी को वापस दे दिया गया। वहीं प्लेन के बाकी के अवशेष को वहीं पर छोड़ दिया गया। इस प्लेन को खोया हुआ करार दे दिया गया था जब तक कि इसकी खोज दोबारा नहीं की गई। उसके बाद शुक्र है कि ब्लू मून और लो टाइड के कॉम्बिनेशन का, जिसके कारण इस प्लेन के अवशेष एक कारपेंटर को मिले जो खोजकर्ताओं की टीम का हिस्सा थे, जो इस प्लेन की तलाश पिछले तीन साल से कर रहे थे और उसे इसके कुछ अवशेष केप डेनिसन में मिले। अगर मौसम का ये कॉम्बिनेशन ना हुआ होता तो शायद इस प्लेन के अवशेष कभी भी नहीं मिलते और शायद अंटार्कटिका के इतिहास की खोज को शायद हमने हमेशा हमेशा के लिए खो दिया होता। नंबर छह, खूनी झरना। अंटार्कटिका की सबसे अजीब खोज साल उन्नीस सौ ग्यारह में हुई थी। इस जगह को ब्लड फॉल्स के नाम से जाना जाता है और आप देख सकते हैं कि ऐसा क्यों है। एक गहरे रंग का क्रिम्सन लिक्विड इस टाइलर ग्लेशियर के बाहर से आता है जो इस कॉन्टिनेंट के पूर्वी हिस्से में स्थित है और यहाँ हर ओर से दाग वाली बर्फ देखी जा सकती है। ऐसा होने के पीछे जो कारण है उसने वैज्ञानिकों को भी आश्चर्य में डाल दिया है और कई समय तक माना जाता था कि ऐसा एल्गी का पानी से मिलने के कारण है। लेकिन हाल ही में शोधकर्ताओं को इस घटना के पीछे का असल कारण मिल चुका है। उन्होंने रेडियो एको साउंडिंग नाम के तरीके का इस्तेमाल करके इस ग्लेशियर के नीचे क्या है वो देखने में वो सक्षम हुए और उन्हें वहां पर ब्राइन रिवर की मौजूदगी का पता चला और पानी को इस ग्लेशियर तक पहुंचने के लिए तकरीबन एक दशमलव पांच मिलियन सालों का समय लगा था और तब जाकर ये ब्लड फॉल्स के रूप में हमारे सामने आया। ये पानी जो ब्राइन लेक से आता है वो पूरी तरह से आयरन से भरा हुआ है और अब हाई प्रेशर के कारण ये पानी बाहर आ रहा है और जैसे ही ये सतह पर मौजूद ऑक्सीजन के संपर्क में आता है ये इस तरह का रंग पकड़ लेता है, क्योंकि ऐसा होने पर ही तो लोहा जून पकड़ता है। चलो एक रहस्य के बारे में तो पता चल गया। नंबर पांच, पेगासस का मलबा। आठ अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तर को अंटार्कटिका के ऊपर C one two one Lockheed Constellation plane उड़ रहा था। पायलट्स को यहाँ एक भयंकर तूफान का सामना करना पड़ रहा था, लेकिन क्योंकि उनके पास ज्यादा ईंधन नहीं था इसलिए वे न्यूजीलैंड तक दोबारा नहीं पहुंच सकते थे। तूफान और भी ज्यादा तेज हो गया था जिसके कारण ये प्लेन क्रैश होने लगा और इसके टुकड़े होकर गिरने लगे और फाइनली पेगासस आसमान से गिर पड़ा और इस बर्फीली जगह पर गिरा। इस प्लेन पर तकरीबन अस्सी लोग सवार थे और इस एक्सीडेंट से जुड़ा जो सबसे बड़ा रहस्य है वो ये है कि इस हादसे में सभी लोग जीवित बच गए और सभी रेस्क्यू होने के बाद अपनी अपनी खोज में लग गए। अगर आपको कभी भी मैकमर्डो स्टेशन जाने को मिलता है तो आप अभी सी के अवशेषों को वहां देख सकते हैं और आज भी ये जिस रनवे पर मौजूद है उसे इसका ही नाम दिया गया है। ये तस्वीरें हमें अंटार्कटिका से जुड़े रिसर्च के पीछे मौजूद खतरों के बारे में बताती हैं और अगर ये बहादुर पुरुष और महिलाएं इस जगह के बारे में और पता नहीं करते तो शायद कुछ भी पता लगाना मुश्किल था। इन लोगों ने इस मुश्किल से रहने योग्य जगह के बारे में पता लगाने का अपना मिशन बनाया था। नंबर चार, प्राचीन जीव। दो हज़ार अठारह की एक खोज के दौरान जब एक सब ग्लेशियल लेक के बारे में पता लगाया जा रहा था तो वेस्टर्न अंटार्कटिका के साउथ पोल से तकरीबन तीन सौ सत्तर मील दूर है एक बहुत ही रोचक बात का पता चला। लेक मर्सर हजारों सालों से अनछुआ था और इससे पहले लार्जर इमेजेस नहीं देखी गई थी। ये बर्फ के तकरीबन पैंतीस सौ एक फीट नीचे है और तकरीबन बासठ स्क्वायर मील क्षेत्रफल को कवर करता है और यहाँ पहुंचने के लिए एक उच्च दबाव वाली गर्म पानी की ड्रिल के साथ ड्रिलिंग करने में दो दिन लगे थे जब इस झील से सैंपल्स लिए गए। अब इनका परीक्षण किया गया जिससे कुछ आश्चर्यजनक चीजों के बारे में पता चला। सबसे पहली बात तो यह है कि यहाँ ढेर सारा ऑक्सीजन था जो किसी भी एक्वेटिक एनिमल्स के लिए पर्याप्त था। यही नहीं, बड़ी संख्या में बैक्टीरिया के बारे में भी पता चला और सबसे बड़ी बात तो यह है कि यहाँ खास तौर पर प्राचीन जीव के छोटे छोटे अवशेष भी पाए गए जिसमें जिनमें टार्डिग्रेड, क्रस्टेशियन, डायटम शेल जैसे जीवों के बारे में पता चला। इनमें से सभी तो जलीय नहीं थे। माना जाता है कि ये यहाँ के नजदीकी पर्वत श्रृंखलाओं में गर्मी के मौसम के दौरान तकरीबन एक लाख बीस हजार पहले मौजूद थे जो मरने के बाद इस नदी में बह गए। इस तरह की खोजें ये बताती हैं कि उस समय का जीवन कैसा हुआ करता था और सबसे जरूरी तो यह है कि जीव इस तरह की परिस्थिति में जीवित कैसे थे। नंबर तीन, उल्कापिंड। अंटार्कटिका एक बहुत ही बड़े क्षेत्र में फैला हुआ है और शुक्र है इस इलाके के रंग का जिसकी वजह से हमें कई चीजें देखने को मिलती हैं जो इस रंग से मेल नहीं खाते। इसलिए तो ये जगह अंतरिक्ष से गिरे पत्थरों को खोजने के लिए सबसे परफेक्ट जगहों में से एक है। असल में नासा ने वैज्ञानिकों की एक टीम को फंड किया था जिसका नाम था अंटार्कटिक रिसर्च फॉर मेटेरॉइड्स या फिर A N S M E T, जो यहाँ हर साल आते हैं और उन्होंने कई बेहतरीन चीजों की खोज की है। इनमें से एक तो एलन हिल्स चौरासी हजार एक है, जिसे उन्नीस सौ चौरासी में एलन हिल्स में खोजा गया था। ऐसा माना जाता है कि ये चार पॉइंट तीन पाउंड का पत्थर मार्स का है और उन्नीस सौ छियानवे में वैज्ञानिकों के एक समूह ने उल्कापिंड में इस बात का सबूत देने का दावा किया है कि इसमें मार्टियन बैक्टीरिया के जीवाश्म हैं। खैर, बाद में उनके इस दावे को नकार दिया गया। हाँ, लेकिन इस चर्चा ने इतिहास में डेवलपिंग साइंस ऑफ एस्ट्रोबायोलॉजी में एक बड़ा परिवर्तन लाया। A N S M E T का सबसे पहला अभियान आज से पचास साल पहले हुआ था, जिसमें दो सौ से भी ज्यादा लोगों ने हिस्सा लिया था और तकरीबन बीस हजार से भी ज्यादा नमूने स्टडी के लिए लिए गए थे। यही नहीं, लगभग दुनिया के दो तिहाई भाग के उल्कापिंड अंटार्कटिका से ही आए हैं। और ये सभी मिशन सिर्फ यू एस ने ही नहीं बल्कि बाकी देशों ने भी, जैसे कि Japan, China, South Korea, Italy, Belgium और ब्रिटेन ने, इन सभी ने भी अपनी टीम्स भेजी थी। और किसे पता, हो भी सकता है कि अंतरिक्ष के जीवन के बारे में सबसे महत्वपूर्ण जानकारी हमें इसी जमीन में दबी हुई मिले। नंबर दो, न्यूट्रिनो। पार्टिकल फिजिक्स मॉडल हमें समझाता है कि इस यूनिवर्स में विभिन्न प्रकार के सबएटॉमिक पार्टिकल्स पाए जाते हैं। इन्हें तभी पहचाना जा सकता है अगर मशीन का उपयोग किया जाए, जैसे कि लार्ज हार्डन कॉलिडर। लेकिन न्यूट्रॉन्स यहाँ पर एक एक्सेप्शन है। इनके नाम का मतलब ये थोड़े न्यूट्रल होते हैं और इनमें किसी तरह का इलेक्ट्रिकल चार्ज नहीं होता, इसीलिए इनके बारे में पता लगाना थोड़ा मुश्किल होता है। ये न्यूक्लियर प्रोसेस के दरमियान बनते हैं, लेकिन ये कभी कभी ही एक दूसरे से रिएक्ट करते हैं, भले ही अधिक मात्रा में क्यों ना हो। माना जाता है कि इस ब्रह्मांड में कई बिलियन न्यूट्रॉन्स हैं और इस वक्त कई तो आपकी फिंगरप्रिंट से होकर गुजर रहे हैं। अंटार्कटिका एक ऐसी जगह है जहां न्यूट्रॉन्स का अध्ययन करने के लिए लेबोरेटरी स्थापित की गई है। ऐसा इसलिए है क्योंकि भरपूर दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हुए इनको देखा जा सकता है। इन्हें आइस क्यूब एक्सपेरिमेंट के नाम से भी जाना जाता है। दो हज़ार सत्रह में जब एक न्यूट्रॉन को देखा गया तब एक अविश्वसनीय खोज हुई और शोधकर्ताओं को इनके मूल के बारे में पता चला, जो एक घूमता हुआ सुपरमैसिव ब्लैक होल है जो ब्रह्मांड के बीचों बीच है और जिसे ब्लेजर के नाम से जाना जाता है और ये पृथ्वी के तकरीबन तीन दशमलव नौ बिलियन लाइट ईयर्स दूर है। नंबर एक, विल्किस लैंड ग्रेविटी एनोमली। ये तकरीबन एक सौ इक्यावन मील तक फैला हुआ है और तकरीबन आधा मील गहरा भी है और ये अंटार्कटिका के विकिस लैंड रीजन में स्थित है। उन्नीस सौ बासठ में इस क्षेत्र में असामान्य भूकंपीय और गुरुत्वाकर्षणीय रीडिंग की वजह से इसके बारे में सबसे पहले पता चला था और फिर साल दो हज़ार छह में इसके आसपास एक व्यापक तीन सौ मील प्रभाव गड्ढा देखा गया था। एक और जहां कुछ लोगों का मानना है कि यहाँ एक गुप्त मिलिट्री बेस हो सकता है, वहीं कुछ का मानना है कि ये जगह यू एफ ओ के लिए लैंडिंग की भी जगह हो सकती है। इसके पीछे का असल कारण सच में अद्भुत होगा। वहीं कुछ शोधकर्ताओं का मानना है कि ये गड्ढा किसी उल्कापिंड के गिरने की वजह से भी बना हो सकता है, जो शायद चिकलब से भी दोगुना हो, जिसने पैंसठ मिलियन साल पहले डायनासोर्स का नाम मिटा दिया था। अगर एविडेंस को देखें तो ये पाँच सौ साल पहले गिरा था और हो सकता है कि इसकी वजह से प्रेमियन ट्रायासिक अब हमारे बीच नहीं है। ये घटना तकरीबन मिलियन साल पहले हुई थी, जो कि पृथ्वी पर सबसे बड़ी घटना थी, जिसके कारण सब कुछ विलुप्त हुआ है। वैसे इसके बारे में सटीक तौर पर तो कुछ नहीं कहा जा सकता जब तक कि इस जगह पर सैंपल्स एकत्रित नहीं किए जाते। वैसे क्या पता चलेगा, ये कहना तो बहुत मुश्किल है, लेकिन इन रीडिंग्स को हमें कभी भी कम नहीं आंकना चाहिए। अंटार्कटिका एक ऐसी जगह है जिसका ज्यादातर भाग बर्फ से घिरा हुआ है, इसलिए यहाँ और भी कई चीजें हैं जो कि अभी तक खोजी नहीं गई हैं। आपको क्या लगता है कि अब हमें इस बर्फ से क्या मिलने वाला है और इसे ढूंढने के लिए सबसे अच्छी जगह कौन सी होगी? नीचे कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं। देखने के लिए शुक्रिया।